नमस्कार दोस्तों, मैं राधा आपके अपने राधे किचन में स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने वाले हैं मूली मेथी के स्वादिष्ट पराठे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी रेसिपी। इसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ की मूली ली थी, जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और इसे हमें कद्दूकस कर लेना है। इस तरीके से मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है और इसके साथ ही मैंने एक गड्डी मेथी ली है, जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ करके बारीक कट कर लिया है, वो भी मैं इसी के साथ मिला दूंगी। और इसी में मैंने एक कटोरी 250 ग्राम करीबी आटा है, गेहूं का आटा लिया है और 2 से 3 चम्मच मैंने बेसन लिया है। 2 हरी मिर्ची है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। कुछ मसाले में हमने अजवाइन, कलौंजी, हल्दी और स्वाद अनुसार मैं नमक मिला रही हूँ और आधी चम्मच के करीब मैं इसमें चिली फ्लेक्स मिला रही हूँ। आप चाहें तो इसमें और भी मसाला मिला सकते हैं, जैसे सौंफ मिला लें, उससे भी टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। हींग मिला लें, वो मैंने इसमें अभी नहीं मिलाया, मैं केवल इतने ही मसाले में इसे बना रही हूँ। हमें इसे बहुत ही कम पानी के साथ हमें इसका एक आटा गूँथ लेना है, क्योंकि मूली पानी छोड़ेगी आप, इसलिए हम इसे कम से कम पानी में इस आटे को हम गूँथ लेंगे। इस तरीके से इसे हम इसे गूँथ लेंगे। इसमें लगभग मुश्किल से आधा कप पानी भी आपका नहीं लगेगा और इतने आटे में कम से कम 5 से 6 पराठे आराम से बन जाते हैं। आटा हमारा बनकर तैयार है और मैंने इसमें थोड़ा सा आधी चम्मच के करीब घी लगा दिया है और इसे हम सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक हम हमारा तवा हमने गैस पर रखा है। मैं इसे कास्ट आयरन में बना रही हूँ पराठों को, आप चाहें तो किसी भी नॉर्मल तवे में ये बन सकते हैं। इस तरीके से मैं इनकी लोइयाँ बना ली हैं। करीब मैंने 5 लोइयाँ, मेरे इतने आटे में 5 पराठे मैं बना लूँगी। इन्हें हम बेल लेते हैं, क्योंकि मूली थोड़ा सा पानी छोड़ती है, तो अगर आपको ऐसा लगे कि आपका आटा थोड़ा ज़्यादा गीला लग रहा है तो हल्का सा पलथन तो वैसे भी लगाना ही पड़ेगा। और हम इन्हें बेल कर रख लेते हैं। इस तरीके से थोड़े से सूखे आटे के साथ हम इसे बेल कर रख लेंगे। इस तरीके से मैंने हमारी एक पराठा बना लिया है। आप चाहें तो इसे किसी भी आकार में बना सकते हैं, चाहे तो आप इसे ट्रायंगल बना लीजिए, तिकोना बना लीजिए या चौकर बना लीजिए, जैसा भी आप पसंद करें साइज़। मैंने इस तरीके से गोल शेप में बनाए हैं। इस तरीके से मैंने 2 पराठे बेल कर रख लिए हैं। तब तक हमारा तवा भी गर्म हो गया है। मैं इसे मूंगफली के तेल में बना रही हूँ, आप चाहें तो घी या बटर जैसा भी आप पसंद करते हैं उस तरीके से इन्हें सेक लेंगे। अब हमें इन पराठों को अच्छे से सेक लेना है। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे, क्योंकि तेज़ आंच में अगर हम इन्हें बनाएंगे तो ये बहुत जल्दी जल जाएंगे। हमारा जो मूली है और जो मेथी है वो भी अच्छे से पकना चाहिए, सिकना चाहिए, तभी हमारे पराठे में एक अच्छा टेस्ट आएगा। मेथी और Mooli Ke Parathey बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, सुपाच्य होते हैं। और अब आने वाला जो सीज़न है सर्दियों का, उस समय तो ये पराठे बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। टिफ़िन के लिए या किसी भी तरीके से आप इन्हें सुबह के नाश्ते में कभी भी खा सकते हैं। और आप चाहें तो इसमें किसी भी तरीके की स्टफिंग भी कर सकते हैं, पनीर की है, आलू की है, जैसी भी आप सब्जियां पसंद करें। इस तरीके से मैंने पराठे को अच्छे से सेक लिया है। जैसा कि आप देख रहे होंगे हमारा ये पराठा लगभग अच्छे से बनकर रेडी है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ, क्योंकि हमारा ये पराठा बन गया है बिल्कुल। अब अगर हम इसे ज़्यादा पकाएंगे तो ये इसका जो टेस्ट है वो बदल सकता है। इस तरीके से मैंने इसे चिमटे की सहायता से प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसी तरीके से हमारे दूसरे पराठे को भी सेक लेंगे। आप इन्हें चटनी, सॉस किसी के भी साथ, चाय के साथ भी इन्हें खा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसके साथ कोई सब्ज़ी हो, क्योंकि अपने आप में ये कंप्लीट खाना है। ये स्वाद में ऐसे भी अच्छे ही लगते हैं। इस तरीके से मैंने हमारा दूसरा पराठा भी सेक लिया है। इसे भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं दोनों तरफ से अच्छे से। ये लीजिए, हमारा दूसरा पराठा भी बनकर बिल्कुल तैयार है। लीजिए दोस्तों, हमारे स्वादिष्ट मेथी Mooli Ke Parathey बनकर बिल्कुल तैयार हैं। आप इन्हें चटनी, दही, सॉस किसी के भी साथ खा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।